हम सबी के गर में काफी cardboard होते हैं देखी मैंने भी cardboard काफी खटे कर रखे हैं लेकिन कुछ लोग इनको आप कबाड में या या फिर ऐसे ही फैंक देते हैं तो फिर आप यहाँपर इनको कबाड में फैंक ने की वजाए इनसे बहुत अच्छे आप organizer बना सकते हो जिनसे आप क्य जेंगे ही साथ-साथ में आपका घर भी बहुत अच्छे से और्गनाइज और क्लीन रहेगा तो हेलो फ्रेंस वेलकम बैक मैंने जितने भी आइडिया यहां पर कार्डबोर्ड के साथ सेर किये हैं तो सारे आइडिया में एक ही वीडियो में डाल रहे हूं ताकि सारे आइडि ऑगेरा जैसा भी आपके पास फैभरिक है उसका एकोडिंग आप गोडिंग ले लिजी और यहां पर इस थरीके से आप भॉक्स में लगा लीजी मैंने यहां पर मेरी बेटी की एक ड्रेस धी जो के चोटी हो गई है अगर अगर आपके पास ऐसी dress नहीं है तो आप कोई t-shirts का भी यूज कर सकते हो आप t-shirts lower वगिरा जो भी लेना चाहो आप ले सकते हो लेकिन आप अपने box के according ले लीजिए जिसे क्या होगा आपका box देखे बिलकुल अच्छे से यहाँ पर cover हो जाएगा अब देखने से बिलकुल भ रखना है और उसके बाद आप इसको ऐसे organizer की तरह यूज कर सकते हो तो मेरे पास इतने बीस तरीके से पेपर वगिरा रोल किये हैं मैं इन सभी को ऐसे organize करके रख दूंगी और दूसरा idea इसी के अंतर है कि आप चाहो आप ऐसे इसको planter की तरह भी यूज कर सकते हो क्योंकि इसी के अंतर lighting लगा रखी थी देखी लाइटिंग से भी यह देखने में काफी अच्छा लग रहा है और corners में इस तरीके से आप रखके अपने घर को decorate भी करके रख सकते हो और अगर आप चाहो तो इसको organizer की तरह यूज करना चाहो तो वैसे भी कर सकते हो उसके बाद देख कोई fabric लिया है normally आपके suit में से बच्चे में या कोई भी घर में पुराने कपड़े हो तो आप उसमें से भी cut करके इसको क्या कर सकते हो जिस सरीके से हम gift pack करते हैं बस वैसे ही इसको पूरा cover कर देना है तो मैंने इसको पूरा सरीके से देखे cover कर दिया है जो की देखने में क अच्छा लगता है देखे इस तरीके से आपको चहां रखना है आप उसको और रख के इस तरीके से organize करके रख सकते हो और निकालने में भी काफी easy होता है और हमें जितने भी हमारे एंकी है वह सारे जगे ही आ जाएंगे उसके बाद देखिए हमने यहां पर इलक्ट्रोनिक की जरूत नहीं है लेकिन आपका बड़ा है तो आप इसको measurement करके दो पीस में बराबर कट कर लीजिए तो मैंने इसको measurement करके इस तरीके से यहां पर इनको तिर्षा कट किया है ताकि इसके दो पीस बनके ready हो जाए देखे दोनों पीस मैंने बराबर इनको cut कर लिया है cut करने क बाद अब हमें क्या करना है इसको जितने भी उसके open parts है इसको मैं masking tape से इसको क्या कर दूँगी cover कर दूँगी जिस से इसके open parts है बिल्कुल भी खुले ना और जो भी हम organizer बनाएंगे तो इस हमारा organizer काफी मजबूत बन जाएगा अब दोन को पार्ट हमने जो cut किये हैं इन दोन masking tape का यूज कर रही हूं तो मैं यहां पर किस अच्छे से masking tape का यूज करके इसको काफी अच्छा मजबूत बना दूँगी और जो इसके part किनारे इस तरीकी से खुले हैं उन्हें भी यहां पर masking tape से लगा के इसको अच्छे से हमें इसको पूरा इस तरीके से अंदर की तरह fold कर देना है तो मैं इसको देखें यहां पर अपने wallpaper को पूरा अच्छे से cover कर दूँगी और side से किनारों से छोटा छोटा ही लिया है क्योंकि इतना मेरे पास wallpaper पूरा नहीं था कि मैं अंदर भी इसको cover कर सकूँ और कुछ अं हमारे books रखने के लिए organizer ready है हम market से लाते हैं इस तरीके के तो काफी महंगे भी मिलते हैं लेकिन हम घर पे ही इनको बना सकते हैं उसके बाद इकी छोटा सा organizer आपको बता रही हूं आपको कुछ भी नहीं करना है इस तरीके से जब भी हम मिठाई लेके आते हैं तो यहां पर देखें इस तरीके का box होता है और यहां पर अंदर इस तरीके की प्लास्टिक वाली डबी होती है तो बस हमें कुछ नहीं करना उपर वाला पार्ट कट कर दिया है उसकी लिड को मैंने हटा दिया है अब उसके बाद इस तरीके से double-sided tape को हमें अच्छे से इसके उपर लगा हैं लेकिन आप यहां पर देखें बीच में काफी अच्छा ही स्पेस है तो जो ऐसे ही वेश्ट जा रहा है तो मैं इसको वेश्ट करने की बज़ए ऐसे जो बॉक्से से उनको मैं यहां पर पेस्ट कर दूँगी तो आमने इसको double-sided tape को हटा दिया है और हटाने के बाद मैं इस तरीकी से यहां पर दीकि इसको ऐसे लगा दूगी तो हमारा organizer बनके बिल्कुल ready हो गया है तो ऐज़े यह draw की तरह हमारा organizer बन जाएगा तो यहां पर देखें इसको set कर लिया है set करने के बाद आपको यहां पर इसको open or bun करने के लिए यहां पर आप चाहूँ तो direct इस त और गिनाइज करके रख दिया है यहां पर पूरा इस प्रेस खाल लिए तो यहां पर जैसे में मिठाई लेकर आऊंगी तो वैसे ही इन बॉक्स को सारों को इस लाइन में लगा दूंगी जिससे पूरा मेरा यहां का जो एरिया है कवर हो जाएगा ऐसे बॉक्स मेरे पास काफ यह कट हुए थं तो एक डी को नीचे बेस में चीए मुझे तो इसके लिए मैं थर्मा कोलरा की स्विक्राद के इसके बराबर ना बनाहे है झाल लुक्स है मुझे धर्मा कोला काही लाै अब यह तुवर वाला पाठ है हम इसको cut कर देंगे और cut दोनों part जो part थे दोनों में cut कर देंगे और side में देखिए इस तरीका का portion खुला पड़ा है तो इस portion को हम masking tape से cover कर देंगे जिससे तकी ये बंद हो जाए तो यहाँ पर हम इसको बंद कर देंगे दोनों जो भी हमने part कर देंगे दोनों में इस तरीके से बंद कर देना है बंद करने के बाद देखिए छोटा से एक box बंद के ready हो जाएगा अब हमें यहाँ पर एक को इसके थर्माकोल के उपर रखके इस तरीके से masking tape से हम इसको चिपका देंगे जिससे क्या होगा दोनों आपस में चोइंट हो जाएंगे और वैसे ही तीसरे को नीचे की तरफ रखते वे थर्माकोल के नीचे वादी साइड से हम इसको चिपका देंगी तो आप इसको देखना भी कुछ चिपका दिने के बाद को जितने भी पाट है साइड में नीचे की सरब में उसके साइड से काड़ बोर्ड के चिपका करने के बाद में इनको वैविकल की हेश्ब से इस तरीके से चिपका दुगी जिससे क्या होगा काफी मजभीत बन जाएoric क्योंकि यह जो हमने रोल लिया था वह उसका पेपर होता है काफी पतला होता है लेकिन बस नीचे हमने शेप देने के लिए इस तरीके से उसका यूज किया है और उसके बाद देखिए साइड में सब जगे मैंने इस तरीके से कार्डबोर लगा दिया है और जहां भी जल्दी से चिपक जाए और हमें ज़दा वेठना करना पड़े तो पूरा मैंने देखिए मास्टिंग टेप से और कार्डबोर से इसको इस तरीकी से कवर कर दिया है कवर होने के बाद काफी मजबूत बन गया है अब चाहूत आप इसके उपर कलर भी कर सकते हो वनना आप यहां पर क्या करोगी इस तरीकी कि वालपेपर का यूज करके डारेक्ट इसके उपर लगा सकते हो और अगर आपके पास नहीं है तो नॉर्मली आप कोई भी पेंटो इसके उपर करके इसको अपनी मर्डि से डेकोरेट कर सकते हो तो प्रेकश सब ten वालाइण कोरब बघ ज तो इस तरीके से देखिए मैं यहाँ पर छोड़ी तो पीस मेरे पास बच्चे में है उन्हीं पीस से मैं यहाँ पर इसको पूरा अच्छे से फिनिशिंग देते हुए पूरा इसको कवर कर दोंगी तो अमें इसको अंदर बहा जितना भी पूर्शन है उसको पूरा मज़े अ जाए करो कौन सा आडिया आपको सबसे अच्छा लगता है वो भी कमेंड करके जरूर बता दिया करो देखिए बातों ही बातों में मैंने इसको कवर कर लिया है पीछे की साइड से नहीं कवर किया था तो पीछे की तरफ मैं ब्लैक लर करके इसको अच्छे से करके रख सकते हूं मैंने च्छोटा सा अपना यहां पर लिप्स्टिक और नेल परिश रखने के लिए बनाए था जो काफी अच्छा लग रहा है उसके बाद इकी मेरे पास यह कार्ड़ बोड है जो पहले से मैंने यूज किया था अब खराब हो गया तो उसके बाद मैं इ मैंने यहां पर देखेस को इसी शैब में कट कर लिया है कट करने के बाद मैंने यहां पर क्लेंडर में से ही ऐसा आपको लेना है थोड़ा मोटव और इस तरीके से फोल्ड भी हो जाए तो कलेंडर वाला कJack पर सा इसको लिलीया और इसके उपर क्लू लगा के मैं यहां पर इस तरीके से थोड़ा सा फोल्ड करूंगी और इस तरीके से इसका मैं यहाँ पर लगा दूंगी याईज इसको पेट की तरह बनाना है कि इसका फूला हुआ पेट भी बन जाए और साहते में हमारा ओर्गिनाइजर भी बन जाए अब यहां-पर टिक नहीं हरा था तो मैंने यहां पर फिर से masking tape का use किया है और use करके इस तरीके से मैं यहां पर इसको stop कर दूँगी जिससे क्या होगा कि यहां पर यह अच्छे से set हो जाए देखें यहां पर यह set हो गया है नीचे फैविकोल भी लगा दिया जिससे अच्छे से पेस्ट हो जाएगा अब नीचे वाले portion को भी हम फैविकोल से cover कर देंगे एक्स्टा पार्ट मैंने अभी कट नहीं किया है क्योंकि अभी इस पे glue लगा है तो वो cutting करते वक्त अटना जाए इसलिए मैंने इसको वहीं छोड़ दिया उसके बाद मैंने टिशू पेपर लिया है फैविकोल और पानी का mixture बनाते हुए इस टिशू पेपर को मैं इसके उपर पूरा cover कर दूँगे आप चाहो तो दारिप इसको ऐसे ही यूज कर सकते हो लेकिन थोड़ा सा मजबूत और अच्छा सा texture दिने के लिए मैंने यहाँ पर इसका यूज किया है तो अगर आपके पास टिशू नहीं है तो नॉर्मल यापके पास इसे newspaper होता है आप वो भी यूज कर सकते हो तो मेरे पास टिशू था तो मैंने यहाँ पर टिशू का ही यूज कर लिया थोड़ा थोड़ा ग्लू लगाते हुए इसको अच्छे से मैंने दो लेयर की यहाँ पर टिशू लेयर से इसको cover कर दिया है अब cover करने के बाद अब इसका हम face बनाएंगे तो face यहाँ पर देखिए इस तरीके से इसका face बना दूँगी तो मैं first time ही face बना रही हूँ तो पताने कैसा बनेगा तो फिर भी चलो try कर लेते हैं तो यहाँ पर हमने face का outline दे दिया है उसके बाद हमें यहाँ पर face को छोड़के और इसका पेट छोड़के जितना भी portion रहे गया है इस portion पर हम पूरा black color कर लेंगे और जो हमारा face और जो पेट है उस पर हम क्या करेंगे white color करेंगे तो यहाँ पर पूरा अच्छे से इसको उसी shape के अंदर हमें यहाँ पर जो color कर लेना है मैं थोड़ा सा black color ना सूका नहीं था उससे पहले ही मैंने क्या क्या था color कर दिया जिसके वज़े से थोड़ा सा face पे blackish share डाने लगे थे तो आप थोड़ा dry करके ही उसको color करें उसके बाद मैंने यहाँ पर देखिए इसके pair बनाए है तो यहाँ पर इसको glue की help से हमें इसको अच्छे से paste कर देना है और paste करने के बाद इस पे हम क्या करेंगे color कर देंके तो यहाँ पर इसके pair को मैं yellow color कर रही हूँ तो यहां पर आप चाहो तो पहले color करके भी लगा सकते हो लेकिन मैंने इसको पहले लगा के फिर से मैं इसका color कर दिया है अब हमें इसकी आईस बनानी है तो मैं इस तरीक से मार्कर से पहला इसकी आउट्लाइन कर ली है और ने के बाद जो ऐक्रेलिक कलर होते हैं उनी से ही मैं क्या करूंगी इस तरीके से कर लोंगे अपने के पास ऐसा पैन वाला ब्रश नहीं है तो मेरे पास पुरा ना मेरा बिल्कुल रह दी है तो इस तरीके से आप खासकर बच्चों की टेबल पे या कहीं भी आप इस तरीके से यूज करते हो देखने में काफी अच्छा लगता है और खासकर बच्चों की रूम में अगर इस तरीके क्या आप रखोगी तो बच्चों की रूम में काफी अच्छा काटून आइटम्स होते हैं वो बच्चों के रूम को और भी अच्छा डेकोरेट कर देते हैं तो मैंने तो अपनी स्टेडी टेबल पर रख दिया है तो यहां पर मेरी बेटी और मैं दोनों ही स्टेबल को यूज करते हैं उसके बाद देखिए यहां पर मिठाई पड़ी थी साइड ॉपर का घकाई है है तो तब नॉर्मल इस ऐऊपर कलर भी कर सकते हूं तो मेरे पास है व पड़ा था तो मैं इसको यहाँ पर अंधर की साइड से अच्amer से वाल पेपर लगा लूगे और किनारों से भी फिनिशिंग देदे लूगे और बाहर की साइड से हम इसको complement और बाहर की साइड से अपर कलर थोड़ा सा इसको अलग डिजाईन दे देंगे उसके बतन में इसी के साइच के छुटोडे पीसों को cut कर लेना है तो मैंने यहां पर इसको cut कर लिया है और cut-cut इस तरीके से cut की हैं कि जो इनकी lines है मैंने यहां पर design देखे एक horizontal और एक vertical इस तरीके से shape में cut किया है कुछ अलग सा बन जाए तो अच्छ नोम करना कि मैंने यहां पर एक होलिजोंटर एक वर्टिकल लाइन में in को कट कि वैसे हम पूरा में ने टीन देकिय लाइं फिर कर लिले है टीर पोड़ा कोगा कर लिए और द्राइघ कर लिए तो तो मैं मैंने कलर से भी पहले देखिए हम इसमें लेग लगा देते हैं तो मेरे पास देखिए हींग के डबबे नहीं होते हैं उसके इस तरीके के डखकन पड़े थे तो मैं इनी डखकन को ग्लू की है से इनके उपर पेस्ट कर दूंगी ताकि जो नीचे का बेस है वो थोड़ा अच तो मैं यहां पर इसको वेट ना करते हैं मैं इसको ग्लू से ही पेस्ट कर दिया है अब उसके बाद हमने यहां पर एक्रेलिक कलर लिया है एक पिंक और वाइप पिंक कलर में बहुत जादा डाल था इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा वाइट कलर मिला लिया जिससे क्या तो यहां पर देखी purple shade थोड़ा सा बनके ready हो गया है अब हमें इसके उपर apply कर देना है तो यहां पर मैं देखी इस तरीके से यहां पर इस cardboard के उपर इस तरीके से apply कर दूँगी आप अपने according चाहो तो उसको पूरे को ही color करके रख सकते हो और अकर wallpaper यूज़ करना चाहो तो प बता दूँगी कि आप इसको किस तरीके से use में ले सकते हों तो पहले मैंने यहां पर सिख इसको color कर के single box को ही use करके बता रही हूं कि इस तरीके से आप अपने कहीं भी dining table पे यह sofa table पे इस तरीके से ट्रे का यूज़ कर सकते हों तो इस तरीके से आप matte लगा के spray को जैसे pink color का मैंने बनाए तो pink color कर लेना मैं भूल गी थी यहाँ पे color करना तो मुझे बिल्कुल भी याद नहीं रहा कि नीचे भी मुझे इन पे color करना था तो यहाँ पे देखिए हमारी ट्रे बनके बिल्कुल ready है तो आप इस तरीके से ट्रे को decorate कर सकते हो और इसी में दूसरा आइवियाज है कि अगर आप ट्रे ना यूज करके as a organizer यूज करना चाहते हो तो आप इस तरीके से cardboard को इसी shape में cut कर लीजे उसको wall paper से cover कर लीजे और उसके बाद जो दोनों यहाँ पर हमने portion ready किया है उन portion को हमें इस तरीके से लगा दिनना है जो lid वाला portion था उसको हम नीचे रखेंगे और बिना lid वाला portion है उसको हम उपर रखेंगे और इस तरीके से देखें दोनों paper को हमें इस तरीके से chip काते हुए इसको अच्छे से set कर देना है तो हमारा देखें एक organizer बनके बिल्कुल ready हो गया है अब आप इसको कहीं भी organize करके रख सकते हो चाहे kitchen एरिया में या street table पर लेकिन मैं अपने dressing area में इस तरीके से इसको organize करूँगी तो यहाँ पर देखें इस तरीके से आप कुछ भी समान रखके इसको organize करके रख सकते हो तो lipstick वगरा तो मैं यहाँ पर छोटा सा organizer मैंने बनाया था तो मैंने वो किसी को और किसी को दे दिया तो फिर यह organizer बनाके मैंने इसमें सभी समान को अपने अच्छे से organize कर लिया है तो वीडियो अच्छे लगे मेरी तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना कौन साइटेस आपको सबसे जड़ा बैस लगा वो कामेंट करके जरूर बताना मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तके लिए बाइ-बाइ